हम लोग लाइन के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पे। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊँगा बट इतना बताऊँगा कि आप क्वेश्चन आराम से कर पाओ। ठीक है? इतना बताऊँगा कि आप क्वेश्चन आराम से कर पाओ। तो बेसिकली बेटा इक्वेशन ऑफ़ लाइन हमें ये सीखना है कि लाइन की इक्वेशन कैसे निकाली जाती है। ठीक है? Equation of line if line passes a point point से पास करता है। बट आप बताओ, अगर एक मैंने पॉइंट ले लिया पॉइंट ए तो इससे कितनी लाइन पास करेंगी? क्या मैं एक पर्टिकुलर लाइन बता सकता हूँ? नहीं, क्योंकि इससे अनगिनत लाइन पास करेंगे तो मैं एक पर्टिकुलर लाइन नहीं बता सकता, इसलिए मैं इक्वेशन ऑफ़ लाइन नहीं बता सकता। तो साथ में लिखा हुआ and parallel to a vector parallel to vector कोई ना कोई वेक्टर गिवन होगा let's say vector B given है। अब क्या है? अब मैंने बोला कि इस पॉइंट से पास कर रहा है और इसके पैरेलल तो ऑब्वियस सी बात है आप, आप कुछ ऐसा बनाएँगे। ठीक है? नाउ एक पर्टिकुलर लाइन की बात कर रहा हूँ, है ना? मतलब मैं एक पर्टिकुलर लाइन की बात कर रहा हूँ, ठीक है? तो बेटा ये वाली कंडीशन जब गिवन होगी कि if a line passes through a point and parallel to B vector तो इक्वेशन कैसे निकालनी है वो बताने जा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है? मान लो ये जो पॉइंट ए है, ये ना पॉइंट ए गिवन है और ये बी वेक्टर गिवन है, ठीक है? बेटा ये तो कंडीशन गिवन होगी कि line passes through a point A and parallel to vector B तो बेटा इक्वेशन ऑफ़ लाइन लिखनी है हमने। तो इक्वेशन ऑफ़ लाइन होगा बेटा r equals to vector A plus lambda vector B देखो यहाँ पे आपको फॉर्मूला याद करना है बेटा, मैं डिटेल में नहीं समझाऊँगा, आपने क्लास मिस करी है, लेकिन फॉर्मूला याद करना इंपॉर्टेंट है, बस वही इंपॉर्टेंट है। किसी बच्चे को समझ में आता है कि आया कैसे तो अच्छी बात है, मैंने बताया हुआ लास्ट क्लास में। नहीं समझ में आता तो ये इंपॉर्टेंट है कि फॉर्मूला लर्न हो और इसे यूज़ करना आता हो मतलब क्वेश्चन करना आता हो बस। तो वो मैं आपको सिखा दूँगा। बेटा अगर एक लाइन लाइन है और पॉइंट ए से पास कर रहा है, पॉइंट ए से पास कर रहा है, ठीक है, और वेक्टर बी के पैरेलल है, तो equation of line will always be r vector equals to vector A plus lambda B vector, ठीक है। अब आप सोचेंगे वेक्टर ए क्या है, मैं आपको समझा देता हूँ एक एग्जांपल के थ्रू, ठीक है। बेटा मैं यहाँ पे एक, एक एग्जांपल ले रहा हूँ, यहाँ पे ये पॉइंट ए है, पॉइंट ए दे रखा है आपको one comma two comma minus three, और ये बी वेक्टर है, बी वेक्टर के पैरेलल है, बी वेक्टर देखा गाइस आपको आई माइनस टू जे, ठीक है। तो आपको करना क्या बेटा, ये जो पॉइंट ए है इसका एक एक पोजीशन वेक्टर हुआ जिसका नाम होता है ए वेक्टर। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ए वेक्टर लिखा हुआ है।
है ना? पॉइंट ए का पोजीशन वेक्टर ए वेक्टर और जिसके पैरेलल है वो है बी वेक्टर। आपको ये दो चीजें दी होंगी, ठीक है? तो यहाँ पे आप इस वाले क्वेश्चन में दे, देख सकते हो, इस वाले क्वेश्चन में क्या है, ए वेक्टर क्या हो गया गाइस, ए वेक्टर हो गया one i plus two j minus three k. ये जो पॉइंट ए है, पॉइंट ए का पोजीशन वेक्टर और एक ऐसा वेक्टर जो इस लाइन के पैरेलल हो, ध्यान रखना बी वेक्टर एक ऐसा वेक्टर है जो इस लाइन के पैरेलल, वो ये है। तो बेटा इक्वेशन ऑफ लाइन होगी r vector equals to vector A plus lambda B vector, that's it, ठीक है? आपको बस ये लिखना आना चाहिए। सब लोग एक क्वेश्चन करेंगे बेटा, साथ साथ जरूर क्वेश्चन करें, सिंपल सा क्वेश्चन दूंगा मैं, ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं दूंगा। प्लस लैम्डा बी वेक्टर यहाँ पे आई माइनस टू जे और जीरो यहाँ पे के वाला नहीं है तो आप यहाँ पे चाहे तो प्लस जीरो के कैप लिख सकते हो, या ना लिखो चलेगा, ठीक है? तो बेटा यही आपकी इक्वेशन ऑफ लाइन है। बट आप सोच रहे हैं ये कैसी इक्वेशन है, है ना गाइस, ये वेक्टर फॉर्म में है, this is in vector form, ठीक है? जो पढ़ते आते थे कार्टेशियन फॉर्म होता था एक लाइन का, ये वेक्टर फॉर्म है लाइन का, ठीक है? बेटा किसी को डाउट है तो बता दो। जैसे मैंने एक क्वेश्चन कराया है वैसे आप एक क्वेश्चन और करेंगे, जल्दी से कर लें। एक लाइन है, इस पॉइंट से पास कर रहा है one comma zero comma minus three, ठीक है? और बी वेक्टर के पैरेलल है, बी वेक्टर है यहाँ पे i plus j plus minus two k, ठीक है? तो इस लाइन की इक्वेशन निकालो guys, find the equation of this line. दोबारा बोल रहा हूँ, ये फॉर्मूला याद करना है। इसमें आर वेक्टर की जगह आर वेक्टर ही लिखेंगे, लैम्डा की जगह लैम्डा ही लिखेंगे। हमें बस पुट का करना है, हमें बस वेक्टर ए और वेक्टर बी की वैल्यू डालनी है, दैट्स इट, ठीक है? तो बेटा ये ना फॉर्मूला, और ये फॉर्मूला कब अप्लाई करना है, जब एक लाइन पॉइंट से पास कर रहा है, एक वेक्टर के पैरेलल है। हाँ जी हो गया सूरज बेटा, ए वेक्टर क्या होगा यहाँ पे, ए वेक्टर हो गया one i plus zero j minus three, ठीक है? और बी वेक्टर तो दिया हुआ है, ये रहा, this is the B vector, ठीक है? तो r vector equals to A vector plus lambda B vector, ठीक है? यहाँ पे ए वेक्टर डाल दो i plus zero j minus three k plus lambda B vector i plus j minus two k. बेटा दो तरीके इस चैप्टर को समझाने का, एक तो है कि मैं वेक्टर के थ्रू पूरा बताऊं ये फॉर्मूला आया है कहाँ से, ठीक है? बट उसके लिए आपका वेक्टर स्ट्रांग होना चाहिए। और एक दूसरा है कि आपको बस फॉर्मूले याद होने चाहिए और, और आंसर निकालना आना चाहिए, वो ज्यादा इजी है, मतलब क्योंकि आपने लास्ट क्लास मिस करी थी, मैं भी थोड़ा सा जल्दी में हूँ, ठीक है, मुझे किसी को ड्रॉप करने आना है, ठीक है? तो आप बस फॉर्मूला याद करें, उसको यूज करना आना चाहिए। मैं यूज करके दिखाया है कि दिस इज द आंसर, ठीक है भाई, क्लियर है गाइस? किसी बच्चे को डाउट है तो बोलो।
बेटा अभी जो मैंने फॉर्मूला बताया this is vector form of line. कब? जब लाइन एक पॉइंट से पास कर रहा है, एक वेक्टर के पैरेलल है। ठीक है गाइस, ध्यान देना जरा, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, जब भी आपको एक लाइन की इक्वेशन चाहिए, आपको एक पॉइंट चाहिए जिससे वो पास करे और एक ऐसा वेक्टर चाहिए जिसके वो पैरेलल हो। ठीक है, तो आप ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे बस। इसमें आपको पता है A vector is the position vector of point जिससे वो पास कर रहा है, बी वेक्टर वो वेक्टर है जिसके वो पैरेलल है। आपको बस ए वेक्टर की वैल्यू पुट करनी है, बी वेक्टर की वैल्यू पुट करनी है, दैट्स इट। ठीक है, तो फाइनली आंसर जो है बेटा, आप ये मत सोचना कि सिर्फ ये आंसर है, ये आंसर नहीं है, पूरी इक्वेशन होती है वो, ये आंसर है। ठीक है गाइस, ध्यान से सुनना, फिर से इक्वेशन ऑफ लाइन, बट कैसी equation? Cartesian equation of line. बेटा सेम कंडीशन में कार्टेशियन इक्वेशन क्या होती है लाइन की, मतलब जब एक लाइन एक पॉइंट से पास कर रहा है और एक वेक्टर के पैरेलल है, वेक्टर के पैरेलल है, ये पॉइंट कैसा है, X one comma Y one comma Z one. ठीक है, सेम सिचुएशन, मतलब लाइन एक पॉइंट से पास कर रहा है और एक वेक्टर के पैरेलल है। वेक्टर देखा है B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. ठीक है, तो बेटा अभी भी हम उसी लाइन की इक्वेशन पूछ रहे हैं, बट कौन से फॉर्म में? कार्टेशियन फॉर्म में। कार्टेशियन फॉर्म कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला याद करना है आप आपने बस, x minus x one by, अच्छा चलो बाद में लिखते हैं, y minus y one z minus z whole divided by, guys यहाँ पे बी वन है, बी टू है, बी थ्री है। अब आप सोच रहे होंगे इसमें क्या क्या पुट करेंगे, ऑब्वियसली बात है एक्स वन पता होगा, वाई वन पता होगा, जेड वन पता होगा इस पॉइंट के थ्रू, और बी वन पता होगा, बी टू पता होगा, बी थ्री पता होगा। मतलब मैंने आपको बोला था ना एक पॉइंट दिया हुआ और एक वेक्टर दिया हुआ जिसके वो पैरेलल है। तो बेटा बस आप इसमें ये वाली वैल्यूज पुट कर दोगे, आंसर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं पिछला क्वेश्चन जो था मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, बट कार्टेशियन फॉर्म में लिख रहा हूँ बेटा। ये वाला जो क्वेश्चन किया था हमने, आप देखो सब लोग, बड़ा आसान है ये वाला क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन कौन से पॉइंट से पास कर रहा है बेटा? हाँ जी, वन, ये रहा one zero minus three. X one की जगह डालेंगे गाइस वन, वाई वन की जगह जीरो और जेड वन की जगह माइनस थ्री। ठीक है, divided by, divided by guys, divided by क्या आएगा? देखो B one B two B three, B one B two B three कहाँ से आया है? अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ से आया B one B two B three, है ना, ये वाला वेक्टर, इसके जो डी आर है क्या है, वन वन माइनस टू। तो बेटा यहाँ पे क्या लिख दूंगा, one one minus two, equate कर दूं। ठीक है, और यहाँ पे एक क्वेश्चन में एक लैम्डा भी होता है। ये लैम्डा कौन सा वाला लैम्डा है मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप ध्यान से देखें तो ये वाला जो लैम्डा है।
ठीक है? आपको बस ये फॉर्मूला याद करना है बेटा, कार्टेशियन इक्वेशन ऑफ लाइन का जो फॉर्मूला है बेटा वो ये फॉर्मूला है, ये वाला फॉर्मूला है, आपने ये लर्न करना है, यूज करना दिखाया मैंने कि अगर आपको पॉइंट पता है इस वाले क्वेश्चन के लिए ये रहा पॉइंट और ये वेक्टर है ना, एक पॉइंट यहाँ हमने पॉइंट पुट कर दिया और वेक्टर जिसके वो पैरेलल है। गाइस जैसे बता रहा हूँ वो करो बस, अगर आप कॉपी पे करोगे वो काम अपने आप ही आपको चैप्टर इजी लगेगा, ठीक है। फॉर्मूले याद करने हैं, इस चैप्टर में बहुत सारे फॉर्मूलेज हैं। आप लोग ये क्वेश्चन करोगे गाइस, करो जरा क्वेश्चन, ये ना क्वेश्चन पॉइंट पी से पास कर रहा है, पॉइंट है minus two minus one minus one, ठीक है, और वेक्टर है गाइस आई माइनस थ्री के के पैरेलल। करो भाई आंसर निकालो गाइस, आंसर निकालना आपने बेटा, बहुत आसान है, मैं पहले भी बोल चुका हूं आपको। कार्टेशियन इक्वेशन का फॉर्मूला तो लिखा हुआ ही रहा, अगर मुझे वेक्टर इक्वेशन लिखना होता तो मैं क्या लिखता हूँ, R vector equals to vector A plus lambda B vector. Vector A इसका पोजीशन वेक्टर होगा गाइस, सिंपली आपने वेक्टर ए यहाँ पुट कर देना है, two I minus one J minus one K plus lambda B vector वो वेक्टर है जिसके वो पैरेलल है, ठीक है। बस आपको इसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए और कुछ नहीं है। This is the vector equation of line. Cartesian equation की बात करेंगे बेटा, अगर हम कार्टेशियन इक्वेशन की बात करेंगे, ये रहा formula, this is the formula, है ना। क्या करेंगे बेटा, ये रहे पॉइंट्स, आपको ये बस पुट करने हैं, X one Y one Z one, ये रहा पॉइंट, है ना। क्या होगा आंसर, क्या होगा, एक्स माइनस, हाँ जी क्या यहाँ पे, यहाँ देखो टू, फिर, फिर से वाई माइनस, अब ये वाला लेंगे वाई माइनस माइनस वन, अब ये लेंगे, लेंगे z minus minus one divided by क्या होगा इसमें से B one B two B three, क्या यहाँ पे वन, यहाँ पे माइनस थ्री। बेटा आप लोग सोच रहे होंगे इसमें जे तो है ही नहीं, अगर जे नहीं है तो क्या हुआ, जीरो जीरो जे कैप है, क्या है जीरो जे कैप, आप यहाँ पे वन लिखेंगे, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे माइनस थ्री, यही इसका आंसर। आप सोच रहे होंगे नीचे लिखते लिखते हैं, ठीक है, आप ऐसे ही छोड़ दोगे, X minus two by one Y Y plus one by zero Z plus one by minus equals to lambda, ठीक है भाई। तो ये आंसर है इसका कार्टेशियन इक्वेशन का। बेटा कभी कभी ना बच्चे देखो कभी कभी क्या होता है, दो ही चीजें पूछी जाएंगी, वेक्टर इक्वेशन दूसरा कार्टेशियन इक्वेशन, ठीक है, वेक्टर इक्वेशन और कार्टेशियन इक्वेशन ऑफ लाइन। लेकिन ये ध्यान रखना, लाइन की इक्वेशन हम तभी लिख पाएंगे जब एक पॉइंट दिया हो, एक पॉइंट, ये देखो यहाँ पे पॉइंट दिया था कि इस पॉइंट से पास कर रहा है, दूसरा इस एक वेक्टर दिया हो जिस वेक्टर के पैरेलल है, ठीक है भाई। तो ये दो चीजें दी होनी चाहिए।
बेटा किसी को डाउट है? फॉर्मूला याद हो गया है? फॉर्मूला यूज़ करना आ रहा है? हाँ जी, दोनों दोनों इक्वेशन लिख दो बस। एक तो कार्टेशियन इक्वेशन है, एक वेक्टर इक्वेशन जल्दी इसके बाद मैं अगला पार्ट कराऊँगा। गाइस जल्दी से। डी वेक्टर जो भी है आई माइनस जे माइनस टू चलो मैं आई माइनस टू के लिख देता हूँ। गाइस जे है ही नहीं यहाँ पे। अगर जे नहीं है मतलब ज़ीरो जे कैप है। क्या है? ज़ीरो जे कैप हो गया गाइस क्या हुआ? वेक्टर इक्वेशन होगी r vector minus i plus two j minus three k. मैं बार बार बोल रहा हूँ, मेरा आज का टारगेट ये है बस कि आपको किसी भी तरह क्वेश्चन सॉल्व कर, ये ये चीज़ करा दूँ, क्योंकि ये आई है तो ही आगे चीज़ें कर आ, आ, कर पाओगे। ठीक है? बेटा ये फॉर्मूला है। और कार्टेशियन फॉर्मूला क्या होगा? X माइनस यहाँ पे क्या आएगा? ये वाला पॉइंट माइनस वन, y minus ये वाला आएगा y माइनस टू, यहाँ पे क्या आएगा? Z minus minus three divided by क्या है? आप इस वाले वेक्टर को देखोगे आप, है ना? इसके जो कोएफिशिएंट्स है वो क्या है? वन आई कैप, जे नहीं है मतलब zero j cap minus two k cap. तो गाइस ये answer x plus one by by one, y minus two by two, z plus three by minus three. ठीक है गाइस, तो just learn the formula and use the formula. अच्छा एक चीज और गाइस, हमें ना कन्वर्जन भी आना चाहिए। कन्वर्जन बोले तो अगर आपको ये लिख दिया हुआ लिखा हुआ ये दि, दिया हुआ है तो इससे आप इस, इसको इसमें कन्वर्ट करो, बड़ा आसान है। अगर आपको ये दिया हुआ है गाइस तो यहाँ से पॉइंट दिख जाएगा। कहाँ से पॉइंट दिख जाएगा? यहाँ से। What is the point? ये पॉइंट के पोजीशन वेक्टर है, पॉइंट क्या है? Minus one two minus three. और वेक्टर कौन सा गाइस? सबको दिख रहा है ये वेक्टर है, है ना? तो क्या आप इसको देख के ये लिख लोगे गाइस? कोई दिक्कत है क्या? बोलो भाई। हाँ जी, मैंने एक गलती करी है, कोई बोल नहीं रहा। यहाँ पे जीरो आएगा, आप देख सकते हो मैंने ऊपर जीरो लिखा हुआ है, इसे जीरो ना, यहाँ जीरो आएगा।
Yes.
हाँ जी, तो ये बेटा वेक्टर फॉर्म है, वेक्टर फॉर्म से कार्टेशियन फॉर्म में लिखना आना चाहिए। ठीक है, क्लियर है? किसी को डाउट है तो बोलो। हमने यहाँ से पॉइंट लिख दिया, ये रहा पॉइंट पता है और वेक्टर पता है, इससे आप ये लिख लोगे आराम से। ऐसे ही कभी कभी क्या होता है गाइस, आपको कार्टेशियन फॉर्म दिया होता है, लेट्स से ये दिया हुआ है, ये रहा कार्टेशियन फॉर्म दिया हुआ है, कार्टेशियन फॉर्म से वेक्टर फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे वेक्टर फॉर्म, तो बड़ा आसान है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखना कि ये जो एक्स वाई जेड है, ये एक्स वाई जेड ही लिखे हुए हैं, यहाँ पे माइनस एक्स नहीं होना चाहिए, टू एक्स नहीं होना चाहिए, थ्री वाई नहीं होना चाहिए, one x one y one z ही होना चाहिए। तो यहाँ से वेक्टर फॉर्म आप आराम से निकलोगे। हाँ जी, पॉइंट क्या होगा गाइस, कोई बताएगा? What will be the point? मैं इसे लिखूँगा x minus minus one, y minus two, z minus minus three. तो माइनस के बाद जो आ रहा है ना, जो चीज सब्ट्रैक्ट हो रही है बेटा, ये पॉइंट हो गया है ना, और डिवाइडेड बाय तो यहाँ से पॉइंट निकाल लोगे आप, पॉइंट क्या हो गया? Minus one two minus three. और बी वेक्टर क्या हो गया? One i plus zero j minus two. तो यहाँ से आप वेक्टर फॉर्म लिख लोगे आराम से। हाँ जी, किसी को कोई डाउट है? Plus lambda times one i plus zero j, ठीक है गाइस, एक क्वेश्चन अगर कराऊँगा, देखें जरा, मान लो ऐसा है टू एक्स प्लस वन, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री माइनस वन, ठीक है, जेड माइनस ऐसा लिखा हुआ है। बेटा यहाँ प्रॉब्लम है, यहाँ प्रॉब्लम क्या है, मैं बोल रहा था यहाँ पे एक्स, यहाँ पे मतलब one x one y one z होने चाहिए, है ना, यहाँ पे दिक्कत है, आपको इसे कन्वर्ट करना है वेक्टर फॉर्म में। How to convert this into vector form, मैंने बताया ये, ये सिंपली एक्स, ये सिंपली वन वाई, ये सिंपली वन जेड होने चाहिए, और ऐसा नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हमें वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। गाइस सिंपल सी बात है, मुझे इस टू एक्स को, इस टू एक्स को मुझे वन एक्स बनाना है, तो टू से डिवाइड कर दूँगा। अब कैसे करूँगा, किसी भी रेशियो में ऊपर नीचे सेम चीज से हम डिवाइड कर सकते हैं। कैसे, इसको मैंने पूरे से टू से डिवाइड किया, इस वाले फ्रैक्शन को मैंने सबको टू से डिवाइड कर दिया। गाइस ध्यान देना जरा, कोई बताएगा इसको किससे डिवाइड करना है, सेकंड वाले को, वाई वाले को, एनी वन? हाँ जी
किसी से नहीं।
बेटा देखो सिंपल सी बात है, माइनस वाई वन वाई लिखा हुआ है, माइनस वन वाई लिखा हुआ है, तो मैं माइनस वन से, मैं माइनस वन से डिवाइड करूँगा, किससे, माइनस वन से।
Sir minus one.
भाई सिंपल सी बात है, फाइव वाई लिखा हुआ है, मुझे वन वाई बनाना है, फाइव से डिवाइड करूँगा। टेन जेड लिखा हुआ है, मुझे वन जेड बनाना है, टेन से डिवाइड करूँगा, है ना। और माइनस जेड लिखा हुआ है, मुझे वन जेड बनाना है, माइनस वन से डिवाइड करूँगा। तो जो इसका कोएफिशिएंट है उसी से डिवाइड कर दो, माइनस वन, तो यहाँ भी माइनस वन और यहाँ भी माइनस वन। यहाँ जो सेवन जेड लिखा हुआ है, है ना, तो मुझे सेवन से डिवाइड करना है। जब इसे करूँगा तो सबको ही करूँगा ना, पूरे फ्रैक्शन को करना है जब भी करेंगे, ठीक है। तो गाइस डिवाइड करें, यहाँ पे एक्स या एक्स आ गया प्लस वन बाई टू, ये थ्री बाई टू आ गया। बेटर है आप यहाँ पे माइनस बना दे गाइस, क्योंकि मैंने सिखाया था आपको, आपको कन्वर्जन के लिए माइनस होना चाहिए। गाइस इसे देखो, ये क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस वाई हो गया। मैं प्लस पहले वाई वाला पहले लिख रहा हूँ, फिर ये क्या हो गया, three by minus one minus three हो गया, minus three by two by minus one कितना होगा, minus two equal to seven z by z कितना हो गया, seven z by seven z हो गया, minus fourteen by seven two हो गया, twenty one by seven three हो गया। तो गाइज ये इससे यहाँ से आपने आराम से पॉइंट निकाल लिया। हाँ जी, व्हाट आर द पॉइंट्स, किसी बच्चे को डाउट है तो बोलो। Minus one by two, three two, point क्या है, व्हाट इज द पॉइंट आ गया, वेक्टर क्या है, वेक्टर ये रहा।
ठीक है, ओके। तो गाइस पॉइंट पता है, वेक्टर पता है, आप लोग आराम से इसका वेक्टर फॉर्म लिख लोगे, है ना। क्या होता है आर वेक्टर इक्वल्स टू, यहाँ पे ए वेक्टर आता है गाइस। ए वेक्टर क्या होता है, ए वेक्टर इसका पोजीशन वेक्टर होता है। जो भी पॉइंट दिए होते हैं उससे वेक्टर बना लेते हैं। ए वेक्टर आ गया plus lambda times B vector, three by two I cap minus two J cap plus three K cap. किसी बच्चे को डाउट है तो बोलो, क्लियर है? आगे बढ़ रहा हूँ गाइस, लास्ट टॉपिक है equation of line when line passes through. कब? जब लाइन पास करता है। दो पॉइंट से गाइस, ए और बी से। अब आप सोच रहे होंगे ये दो पॉइंट कहां से आ गए, मैं बोल रहा हूँ बेसिक फॉर्मूला वही है जो मैंने आपको पीछे पढ़ाया, इनफैक्ट वही सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर दो पॉइंट से पास कर रहा है तो भी हम पिछला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। बताता हूँ कैसे भाई। ये रहा, ये रही लाइन, ये दो पॉइंट से पास कर रहा है, एक इस पॉइंट से और एक इस पॉइंट से। ये ए है, ये बी है। मैं बोल रहा हूँ हमेशा बच्चों को बोलता हूँ, बच्चों ध्यान रखना, लाइन की इक्वेशन तभी निकालेंगे जब एक पॉइंट पता होगा। तो एक पॉइंट तो पता ही है गाइस, देखो ये रहा पॉइंट है ना, कोई भी पॉइंट ले लो, ये ले लो चाहे बी ले लो, लेकिन मैं हमेशा फर्स्ट पॉइंट लूंगा। अगर पॉइंट पता है तो बेटा इसके पोजीशन वेक्टर पता होंगे ना, यहाँ पे पोजीशन वेक्टर होगा, म-, मतलब अगर पॉइंट पता है वन टू थ्री तो आप इसका पोजीशन वेक्टर लिख लो, लिख लोगे, ए वेक्टर लिख लोगे one I plus two J plus three K, ठीक है। ऐसे ही बी इसका भी पोजीशन वेक्टर पता होगा आप, होगा आपको, पॉइंट पता है तो। बेटा दूसरा चीज होता है एक ऐसा वेक्टर जिसकी ये पैरेलल हो, एक ऐसा वेक्टर जिसकी ये पैरेलल हो। क्या मैं ये नहीं बोल सकता कि ये जो लाइन है ये खुद ए बी वेक्टर के पैरेलल है? हाँ जी, ए से बी के बीच में एक वेक्टर बना दिया मैंने, ए बी वेक्टर। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि एक तो पॉइंट मिल गया जिसका पोजीशन वेक्टर ये रहा और एक वेक्टर मिल गया जिसकी ये पैरेलल है, है ना, parallel to A B vector. तो बेटा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आर वेक्टर इक्वल्स टू, यहाँ पे पॉइंट आता था, पॉइंट का पोजीशन वेक्टर प्लस लैम्डा, एक ऐसा वेक्टर जिसकी वो पैरेलल हो, कौन सा वेक्टर है, ए बी वेक्टर, ठीक है। तो गाइस ये आंसर है इसका। अब आप सोच रहे होंगे ए बी वेक्टर निकाले कैसे, अरे ए बी वेक्टर निकालना आता था। ए बी वेक्टर होता है पोजीशन वेक्टर ऑफ बी, मतलब final minus position vector of A, मतलब इनिशियल, हमेशा फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। मैं एक क्वेश्चन करके दिखा देता हूँ गाइस, ध्यान देना जरा, बड़ा आसान है। ये रहा पॉइंट, ये रही लाइन, इन दोनों से पास करता है ए बी। क्या लिखोगे भाई यहाँ पे, वन जीरो माइनस टू, ये रखा है थ्री माइनस वन टू। बेटा ये दिया हुआ है, आप इसका सॉल्यूशन करोगे, लाइन निकालो, कुछ नहीं करना गाइस, बड़ा आसान है। कोई भी एक पॉइंट ले लो, पॉइंट ले लिया, पहला पॉइंट लेता हूँ हमेशा, one I plus zero J minus two. हाँ जी, किसके पैरेलल है? क्या मैं बोल सकता हूँ ये ए बी वेक्टर के पैरेलल है? पहले पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाओ, ए बी वेक्टर बन गया। ए बी वेक्टर ये आपका एक्चुअली वो वाला बी वेक्टर है। क्या होगा, ए बी वेक्टर हमेशा बी माइनस ए, बेटर होता है बेटा, ए टू बी जा रहे हैं तो बी माइनस ए, आप डायरेक्ट लिख सकते हो बी माइनस ए, मतलब बी वाला ले लो पहले थ्री, फिर ए वाला three minus one I cap, फिर यहां से।
माइनस वन, फिर यहाँ से माइनस ज़ीरो, हमेशा बी माइनस ए, ये जे कैप हो गया। फिर यहाँ पे क्या था टू, फिर यहाँ पे minus two, B minus two minus minus two हो गया, ठीक है। क्या आ गया guys, two i cap minus j cap plus four k cap, ये आ गया वो वेक्टर है गाइस ये जिसके ये पैरेलल है। पिछला ही फॉर्मूला ये यूज कर रहे हैं कि ए से पास कर रहा है तो उसका पोजीशन वेक्टर लिख दिया प्लस लैम्डा जिसके पैरेलल है वो यहाँ आता है ए बी वेक्टर। ठीक है गाइस, तो मैंने कोई नया फॉर्मूला नहीं बताया अभी भी। यहाँ पे आप लिख लोगे i plus zero j minus two k plus lambda times क्या हुआ two i minus j plus four k. अगर आपको इसका इसका लिखना है गाइस क्या कार्टिसियन फॉर्म, तो कार्टिसियन फॉर्म कैसे लिखोगे, x माइनस पॉइंट कौन सा है one, y minus zero, z minus minus two. हम कोई भी पॉइंट ले सकते थे लेकिन मैंने पहला पॉइंट लिया, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ कन्वेंशनली हम पहला पॉइंट लेंगे, ठीक है, डिवाइडेड बाय उस वेक्टर के डीआर जिसके वो पैरेलल है, किसके पैरेलल है, ए बी वेक्टर के। यहाँ पे टू आ गया, यहाँ पे माइनस वन आ गया, यहाँ पे फोर आ गया, ठीक है guys, this is vector form and this is Cartesian. ठीक है गाइस, तो ये आपको याद होने चाहिए कि कैसे यूज करना है। मैंने इसके लिए कोई नया फॉर्मूला यूज किया क्या? हाँ जी बताओ जरा, नहीं ना, इसके लिए नया फॉर्मूला भी है लेकिन मैंने यूज नहीं किया। Whenever line passes through two point तो आप करोगे, हमें एक पॉइंट चाहिए होता है, एक वेक्टर चाहिए होता है। एक पॉइंट ले लिया, पहला वेक्टर, पहला पॉइंट, और दूसरा वेक्टर ले लिया ए से बी, ए बी वेक्टर, बस। ए बी वेक्टर कैसे निकाला है, बी माइनस ए, है ना, ठीक है गाइस। किसी को भी डाउट है तो मुझे अभी बता दो, एक क्वेश्चन कर सकते हो आप चाहे तो, सब लोग करेंगे गाइस अभी के अभी करो भाई, दोनों चीजें चाहिए, वेक्टर फॉर्म भी और कार्टेशियन फॉर्म भी, जल्दी से। इसके बाद मैं होमवर्क दूँगा कुछ, वो आपको करना है। हो गया, you take any point, we can take first point, तो वहाँ से बेटा आपको पॉइंट मिल से आपको ए वेक्टर मिल जाएगा। क्या है, minus i plus zero j plus three k. देखो मैं क्वेश्चन पे क्यों फोकस कर रहा हूँ, ज्यादा कॉन्सेप्ट पे यहाँ पे फोकस इसलिए नहीं कर रहा बिकॉज जो आगे कॉन्सेप्ट है ना, अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं करना आएगा तो आगे नहीं कर पाओगे। हालाँकि बहुत ईजी है, स्कोरिंग चैप्टर है, बिलीव मी। जब हमें किसी बच्चे को पास कराना होता है ना बेटा, तो मैं सबसे पहले ये चैप्टर स्टार्ट करता हूँ, उसको मैं कुछ नहीं बताता, बेसिक बेसिक बस क्वेश्चन सॉल्व करना सिखा देता हूँ, वो आराम से कर लेता है। क्लास मत मिस किया करो गाइस, कि क्लास में जिस एनर्जी, जो एनर्जी हम देते हैं ना, बैकअप में वो एनर्जी नहीं मिल दे पाते, ठीक है। रिकॉर्डिंग नहीं करी मैंने उस दिन, बस यही गलती हो गई।
गाइस एक ऐसा वेक्टर जिसके वो पैरेलल हो, कौन सा वेक्टर हो गया? A B vector. A B vector कैसे निकालेंगे? बी माइनस ए, क्या होगा भाई यहाँ पे? Three minus minus one I cap, है ना, थ्री माइनस का माइनस, ठीक है। फिर बी इसका लेंगे minus one minus zero J cap, फिर minus two minus three K cap, ठीक है। तो यहाँ से सारी चीजें आ गई हैं गाइस। ये four I cap minus one J cap minus five K cap, ठीक है। तो आंसर आप आराम से लिख लोगे, R equals to vector A plus lambda. यहाँ पे वेक्टर बी होता था बट यहाँ वेक्टर बी नहीं लिखेंगे, यहाँ ए बी वेक्टर के पैरेलल है, ठीक है। तो R vector equals to minus I plus zero J plus three K plus lambda times A B vector four I minus one J minus five K cap, ठीक है guys. So this is the vector form. Cartesian form लिखना है आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, X minus X one, Y minus Y one, Z minus Z one, है ना। तो ये रहा गाइस, यहाँ से मिलेंगे X one Y one Z one, क्या है माइनस वन जीरो थ्री। यहाँ पे ए बी जिसके पैरेलल होता है गाइस, पैरेलल किसके, ए बी वेक्टर के, ए बी वेक्टर के, इसके जो डी आर्स होंगे, है ना, यहाँ पे भी लिखे हुए हैं, है ना, क्या है four minus one and minus one, ठीक है गाइस। तो ये आपका आंसर है कार्टेशियन फॉर्म में, this is the Cartesian form, ठीक है बेटा। आज की क्लास में यहीं पर ओवर कर रहा हूँ।